थॉट्स के पीछे दो बदमाश, मैंने उनको बदमाश का नाम दिया। पहला बदमाश थॉट का रीजन, जिसको हम इंटेंट कहते हैं, रीजन या कारण सोच का। और दूसरा बदमाश इमोशन, यानी उसके साथ जुड़ी हुई कोई रस, कोई ऐसी चीज जो हमारे को एक इमोशनल प्ले की तरफ लेके जाती है। अब ये जो दो चीजें हैं, इंटेंट और इमोशन, ये थॉट बीज का पहला दो कारण हैं जिसको हमको पकड़ना जरूरी है। मेरा आपसे सवाल और सभी से, क्या हमारे हर सोच की जो कारण है वो प्योर होती है, या हमें लगता है कि आ, वो इम्प्योर भी होती है?
Not all the time, her bar pure नहीं होता।
मैं कॉरपोरेट हाउस में हूँ, लोग ओबीटी अटेंड करने के लिए आए, आउटबाउंड ट्रेनिंग। सिक्सटी परसेंट लोग खाना खाने के लिए आए हैं या ओबीटी को एंजॉय करने के लिए आए हैं। तीस परसेंट लोग अपनी नॉलेज को, अपनी एनर्जी को दिखाने आए हैं। दस प्रतिशत लोग हैं जो सोच कर आते हैं कि यार शायद मुझे कुछ सोचने को मिले या मुझे समझने को मिले, मेरे को कोई अच्छी चीज़ मुझ तक पहुंचे। तो वो जो कारण है, हमको उस कारण को प्योर रखना ज़रूरी है। जैसे ही वहां इम्प्योरिटी आई तो आपके एमिगडाले ने क्या रिलीज कर दिया? टॉक्सिन। हाँ, क्या बोल रहा है ये? मैं कॉमन मैन की तरह, मैंने भी कई कोर्सेज शुरू में अटेंड किए एंड I used to से ये बंदा क्या बोल रहा है, what is this instructor trying to tell me? तो उसमें मी आ गया मेरा बीच में, तो मेरा जो कारण था वो डाउन प्ले हो गया। Now I will come to emotion. जब हम इमोशन पॉजिटिव से किसी चीज को लेते हैं तो हम तक वो लगती है, पहुंचती है, रियलाइजेशन देती है। और जब इमोशन इम्प्योर होता है, छोड़ना, I am not up to it, this doesn't sound good, तो हमारी इमोशन इम्प्योर होती है। Now I will come to the part which you started, feelings. अगर हम उस इमोशन पर 90 सेकंड से ज्यादा फोकस कर लेंगे तो वो इमोशन कन्वर्ट हो जाएगी फीलिंग में, और वही फीलिंग कन्वर्ट हो जाएगी मूड में, और वही मूड कन्वर्ट होगा बिहेवियर में, वही बिहेवियर हैबिट में, वही हैबिट कैरेक्टर में, वही कैरेक्टर डेस्टिनी में।
And here's how thinking creates destiny.
And this is how, लेकिन इसमें दो स्टेप्स मैं ऐड करूंगा। जो हमारी थॉट है उससे हमारी विजुअलाइजेशन और शब्द, बॉडी लैंग्वेज और एक्शन भी कनेक्टेड हैं। मुझे कोई चीज़ पसंद नहीं तो मेरे माथे पे क्या होगा? फ्राउन, जॉज टाइट, मेरी बाजू यहां, मैं नहीं सुनता। तो हमारे नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस भी हमारे सोच से जुड़े हैं। और जब हम हल्का सा नाक पे हाथ लगाते हैं या यहाँ गर्दन में हल्की सी खारिश करने की कोशिश करते हैं, ये ऐसे नहीं है कि उसी time पर ये क्यों आई, ये सब कॉन्शियस माइंड से कनेक्टेड हैं और ये उस वक्त ऐसा होता है because this is a way that a person is telling a lie and this is when a person scratches means अब बस कर, बहुत हो गया। So that is how your all actions, words, behaviors, even destiny are related to the base of thought, सोच। और लोग नहीं जानते कि यही हमारी ऊर्जा है। तो काहे कि आपकी औरिक एनर्जी होगी, काहे कि आपकी रेडिएंट एनर्जी होगी। फिर आप बोलो मैं पाउडर लगा लूँ, मैं थोड़ा सा टचअप कर लूँ and I will look good. Be natural and be good. So that is, I hope ये आपके सवाल का थोड़ा डिटेल्ड आंसर था, but that is how I look at it.
Ji sir. Ji sir.